मल्टीबैगर स्टॉक, इस रेलवे स्टॉक पर ब्रोकरेज अब भी बुलिश एक साल में दे चुका है। 406 percent return Titagarh rail systems के शेयरों ने अपने निवेशकों का जमकर मुनाफा कराया है। पिछले एक महीने में ही कंपनी के शेयर बयालीस फीसदी चढ़ चुके हैं। वहीं पिछले छह महीने में इसने 135 फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में स्टॉक में 406 फीसदी की जबरदस्त तेजी देखी गई है। मल्टीबैगर स्टॉक, अगर आप मल्टीबैगर स्टॉक की तलाश में हैं तो Titagarh Rail Systems के शेयरों पर नजर रख सकते हैं। इस रेलवे स्टॉक ने कम समय में अपने निवेशकों को शानदार रिटर्न दिया है। आज 28 जून को इस स्टॉक में शून्य दशमलव सात शून्य फीसदी की तेजी देखी गई और यह पाँच सौ नौ दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ। इसके साथ ही स्टॉक ने इंट्राडे में आज पाँच सौ उनतीस दशमलव दो शून्य रुपये के अपने रिकॉर्ड हाई को भी छू लिया। कंपनी का मार्केट कैप बढ़कर छह हजार सत्तासी दशमलव तीन छह करोड़ रुपए हो गया है। इस स्टॉक ने पिछले एक साल में चार सौ छह फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। क्या है ब्रोकरेज की राय? अरिहंत कैपिटल मार्केट्स है कि एक साल में यह स्टॉक बढ़कर छह सौ छियासी रुपये हो जाएगा। ब्रोकरेज ने कहा कि Titagarh Rail Systems अरब रुपए वित्त वर्ष 2023 के राजस्व का 9.9 गुना की एक मजबूत ऑर्डर बुक है। ब्रोकरेज ने स्टॉक के लिए बाय रेटिंग को बनाए रखा है। इसके साथ ही इसके लिए छह सौ छियासी रुपये का नया टारगेट प्राइस तय किया गया है। इसका मतलब है कि कंपनी के शेयरों में अभी पैंतीस दशमलव आठ फीसदी की और तेजी की संभावना है। एंटिक स्टॉक ब्रोकिंग ने बाय रेटिंग के साथ स्टॉक पर कवरेज शुरू किया है। ब्रोकरेज ने एफ वाई पच्चीस की कमाई के बीस गुना के आधार पर छह सौ चौरानवे रुपये का टारगेट प्राइस तय किया है। यानी ब्रोकरेज को कंपनी के शेयरों में चौवन फीसदी की तेजी की उम्मीद है। क्या है कंपनी का प्लान? Titagarh Rail Systems तीन सालों में 600 करोड़ रुपए का निवेश करने का लक्ष्य रखा है और हाल ही में एक बड़े निवेशक को शेयर बेचकर दो सौ नवासी करोड़ रुपए जुटाने का प्रस्ताव रखा है। ब्रोकरेज ने कहा कि भविष्य में अपेक्षित मजबूत कैश फ्लो वैगन निर्माता को अपने ग्रोथ के लक्ष्यों को पूरा करने में मदद मिलेगी। कैसे रहे थे तिमाही नतीजे? पिछले वित्त वर्ष की मार्च तिमाही में Titagarh Rail Systems तिमाही में चौबीस दशमलव नौ पाँच करोड़ रुपए के घाटे के मुकाबले अड़तालीस दशमलव दो चार करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट नेट। हालांकि दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान बिक्री चार सौ अस्सी दशमलव नौ चार करोड़ रुपए के मुकाबले चौथी तिमाही में एक सौ दो फीसदी बढ़कर नौ सौ चौहत्तर दो दो करोड़ रुपए हो गई। मार्च 2023 को समाप्त वित्तीय वर्ष में फर्म ने एक साल पहले की अवधि में शून्य दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए के नुकसान के मुकाबले एक सौ तीस दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए का मुनाफा दर्ज किया। मार्च 2022 को समाप्त वित्त वर्ष के एक हजार नौ सौ तीस दशमलव सात नौ करोड़ रुपए के मुकाबले पिछले वित्त वर्ष में बिक्री चवालीस परसेंट बढ़कर दो हजार सात सौ उनासी दशमलव पाँच नौ करोड़ रुपए हो गई। कैसा रहा है शेयरों का प्रदर्शन? titagarh Rail Systems के शेयरों ने अपने निवेशकों का जमकर मुनाफा कराया है। पिछले एक महीने में ही कंपनी के शेयर बयालीस फीसदी चढ़ चुके हैं। वहीं पिछले छह महीने में इसने एक सौ पैंतीस फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में स्टॉक में चार सौ छह फीसदी की जबरदस्त तेजी देखी गई है।